दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों घटनाचक्र सामान्य अध्ययन पूर्वावलोकन श्रृंखला में प्रस्तुत है विश्व के भूगोल के अंतर्गत पृथ्वी की उत्पत्ति, भूगर्भिक इतिहास और चट्टानों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का रिवीजन जो विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं के प्रीवियस ईयर्स में पूछे गए हैं और आगामी परीक्षाओं के लिए भी अति संभावित हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। विश्व के भूगोल के अंतर्गत पृथ्वी की उत्पत्ति, भूगर्भिक इतिहास और चट्टानों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का रिवीजन। दोस्तों पृथ्वी की उत्पत्ति से संबंधित कई सिद्धांत कई विचारकों द्वारा दिए गए हैं। सबसे पहले आइए जान लेते हैं पृथ्वी की उत्पत्ति के विभिन्न सिद्धांत और उनके प्रतिपादकों के बारे में। देखिए दोस्तों, पृथ्वी की उत्पत्ति से संबंधित एक सिद्धांत या परिकल्पना है धूमकेतु टकराव परिकल्पना। इसके प्रतिपादक काम्टे दी वफन हैं। वायव्य राशि या गैसियस परिकल्पना के प्रतिपादक इमैनुअल कांट हैं। और पृथ्वी की उत्पत्ति से संबंधित एक निहारिका परिकल्पना है, इसका प्रतिपादन लाप्लास के द्वारा किया गया था। उल्का परिकल्पना जो पृथ्वी की उत्पत्ति से संबंधित है, इसके प्रतिपादक लॉकियर हैं। और ग्रहाणु परिकल्पना ये चैम्बरलेन तथा मोल्टन के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। पृथ्वी की उत्पत्ति से संबंधित ज्वारीय परिकल्पना का प्रतिपादन जेम्स जींस और हैरोल्ड जेफरी के द्वारा, यानी जींस और जेफरी के द्वारा किया गया। और एक महत्वपूर्ण सिद्धांत है द्वैतारक परिकल्पना, एच एन रसेल और लिटिल्टन के द्वारा इसका प्रतिपादन किया गया है। पृथ्वी की उत्पत्ति से संबंधित सिफीड परिकल्पना प्रोफेसर ए सी बनर्जी के द्वारा प्रतिपादित किया गया है। और एक नौ तारा परिकल्पना या सुपरनोवा या नोवा परिकल्पना, इसका प्रतिपादन एफ होयल और लिटिल्टन के द्वारा किया गया। दोस्तों पृथ्वी की उत्पत्ति से संबंधित विद्युत चुंबकीय परिकल्पना का प्रतिपादन डॉक्टर हेनस अल्फवेन के द्वारा किया गया। और देखिए अंतरतारकीय धूल पर धूल परिकल्पना, इसका प्रतिपादन ऑटो स्मिड के द्वारा किया गया है। पूर्व ग्रह या प्रोटोप्लैनेट परिकल्पना ये गेराल्ड कुइपर के द्वारा इसका प्रतिपादन किया गया है। और बहुत ही महत्वपूर्ण पृथ्वी और अन्य ग्रहों की उत्पत्ति से संबंधित बिग बैंग सिद्धांत, इसका प्रतिपादन जॉर्ज लेमेंटेयर के द्वारा किया गया है। तो ये पृथ्वी की उत्पत्ति से संबंधित विभिन्न सिद्धांत या परिकल्पनाएं हैं। दोस्तों आप जान लीजिए आधुनिक समय में ब्रह्मांड की उत्पत्ति के संबंध में सबसे मान्य या सर्वमान्य सिद्धांत बिग बैंग सिद्धांत है। इसको विस्तारित ब्रह्मांड परिकल्पना कहते हैं। और 1920 में एडविन हब्बल ने प्रमाण दिए थे कि ब्रह्मांड का विस्तार हो रहा है। और बिग बैंग सिद्धांत के अनुसार ब्रह्मांड में सब कुछ एकाकी परमाणु से आज से लगभग तेरह दशमलव सात अरब वर्ष पूर्व पहले आया और समय बीतने के साथ आकाश गंगाओं के बीच की दूरियाँ बढ़ीं और वो एक दूसरे से अलग हो गईं या दूर होती गईं। आकाश गंगा धूल, गैस, तारों, ग्रहों, उपग्रहों और अन्य ब्रह्मांडीय पिंडों का समूह है और स्पष्ट है कि प्रारंभ में जो ब्रह्मांड था बहुत छोटे आकार का था और जैसे ही ब्रह्मांड फैला अग्निपिंड से विकिरण हुआ और ये फैलकर ठंडा हुआ। हल्के बादल पहले से ही उपस्थित थे। बादलों के कण गुरुत्वाकर्षण के द्वारा एक दूसरे की ओर आकर्षित हुए और विखंडित होकर आकाश गंगाओं का निर्माण करने लगे। आकाश गंगाओं ने स्वयं टूटकर तारों का निर्माण किया। बाद में तारे भी टूटे और ग्रहों का भी जो है निर्माण हुआ या उत्पत्ति हुई। अब आइए प्रश्नों पर आते हैं दोस्तों। प्रश्न है, निम्न विद्वानों में किसने सुझाव दिया है कि पृथ्वी की उत्पत्ति गैसों और धूल कणों से हुई है? ऑप्शन है James Jeans, H Alfvén, F Hoyle या फिर ओ स्मिट। तो सही उत्तर ओ स्मिट ने दोस्तों ये सुझाव दिया है कि पृथ्वी की उत्पत्ति गैसों और धूल कणों से हुई है। याद रखिएगा, जेम्स जींस ने ज्वारी परिकल्पना, एफ होयल और लिटिलटन ने नोया या नोवा, सुपरनोवा या नौतारा परिकल्पना और ऑटो स्मिट ने अंतर तारकीय धूल परिकल्पना का प्रतिपादन किया। ऑटो स्मिट की परिकल्पना की सबसे बड़ी विशेषता ये है कि उन्होंने ग्रहों की उत्पत्ति गैस और धूल कणों से मानी है। अगला प्रश्न है, पृथ्वी की आयु निर्धारित करने में कौन सी विधि का प्रयोग किया जाता है? तो सही उत्तर है यूरेनियम डेटिंग। दोस्तों आप जान लीजिए कि रेडियो सक्रिय पदार्थों के आधार पर पृथ्वी की आयु की गणना में सबसे अधिक सफलता प्राप्त हुई है और वर्तमान में ये विधि अधिक विश्वसनीय है। यूरेनियम या थोरियम किसी न किसी रूप में और मात्रा में प्रत्येक शैल में पाए जाते हैं, इसलिए रेडियोमेट्रिक डेटिंग विधि का प्रयोग करके पृथ्वी की आयु को ज्ञात किया जाता है और इसमें यूरेनियम जो डेटिंग विधि है ये सबसे महत्वपूर्ण है। अब आइए भूगर्भिक इतिहास, पृथ्वी के भूगर्भिक इतिहास से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को देख लेते हैं जो परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। पहला प्रश्न है, महान हिमयुग का संबंध किससे है? तो ऑप्शन है आपके प्लीस्टोसीन, होलो ओलिगोसीन, होलोसीन या इयोसीन। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये, बार-बार परीक्षाओं में पूछा भी गया है। तो महान हिमयुग का संबंध प्लीस्टोसीन से है। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है। आप जान लीजिए दोस्तों कि महान हिमयुग पृथ्वी के इतिहास का एक ऐसा युग है जब बड़े पैमाने पर हिमाच्छादन हुआ और ये प्लीस्टोसीन युग से संबंधित है। इस युग की शुरुआत लगभग 20 लाख वर्ष पूर्व हुई थी और ये 10,000 वर्ष पूर्व तक चला था। अगले प्रश्न पर आते हैं। अगला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप देख सकते हैं कि इसमें पूछा गया है कि निम्न कालों में किसे प्रायः लघु हिमकाल माना गया है। ऑप्शन है 750 से 850 ईस्वी, 950 से 1250, 1650 से 1870 या आज से 8000 से 10000 वर्ष पूर्व। तो सही उत्तर है लघु हिमकाल 1650 से 1870 ईस्वी को माना गया है। आप जान लीजिए 1300 से 1870 के काल को प्रायः लघु हिमकाल माना गया है। निकटतम उत्तर ऑप्शन सी है। अगला प्रश्न है, डायनासोर का काल आज से कितने वर्ष पहले तक था, आपको बताना है। तो सही उत्तर है डायनासोर का काल आज से 18 करोड़ वर्ष पूर्व था। जुरैसिक कल्प या जुरैसिक पीरियड 20.8 करोड़ वर्ष पूर्व आरंभ हुआ था और 14.4 करोड़ वर्ष पूर्व समाप्त हुआ। इस कल्प को डायनासोर का काल या एज ऑफ डायनासोर कहा जाता है। सही उत्तर निकटतम उत्तर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, महाद्वीप अलग कैसे हुए? ऑप्शन है ज्वालामुखी फूटने से, विवर्तनिक क्रिया से, चट्टानों के वलन और भ्रंशन से या उपर्युक्त सभी से। तो सही उत्तर है विवर्तनिक क्रिया से। दोस्तों, महाद्वीपों के अलग होने के कारण के रूप में विवर्तनिक क्रिया को सर्वाधिक उपयुक्त माना जाता है। पृथ्वी के ऊपरी भाग या संपूर्ण क्रस्ट और मेंटल के ऊपरी भाग का निर्माण विभिन्न प्लेटों से हुआ है। ये प्लेटें विभिन्न प्रारूपों में विवर्तनिक क्रिया के फलस्वरूप गतिशील और प्रवाहित होती हैं। इस प्रकार ये प्लेटें अपने ऊपर स्थित महाद्वीपीय और महासागरीय भागों को अपने प्रवाह के साथ स्थानांतरित करती रहती हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित महाद्वीपों में कौन सा गोंडवाना लैंड का भाग नहीं था? ऑप्शन है उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया। तो सही उत्तर है उत्तरी अमेरिका गोंडवाना लैंड का भाग नहीं था। दोस्तों, पेंजिया के उत्तरी भाग को लारेशिया और दक्षिणी भाग को गोंडवाना लैंड कहा गया। लारेशिया में उत्तरी अमेरिका, ग्रीनलैंड, यूरोप और एशिया शामिल थे, जबकि गोंडवाना लैंड में दक्षिणी अमेरिका, अफ्रीका, मेडागास्कर, अरब प्रायद्वीप, प्रायद्वीपीय भारतीय, ऑस्ट्रेलिया और अंटार्कटिका शामिल थे। अगला प्रश्न है, भारत के प्राचीन सुपर महाद्वीप गोंडवाना लैंड का भाग था, इसमें वर्तमान समय का कौन सा भूभाग शामिल था? तो ऑप्शन है दक्षिण अमेरिका, अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया या ये सभी। तो सही उत्तर ये सभी। दोस्तों, आप जान लीजिए जो दक्षिण का भाग था, पृथ्वी के ऊपरी भाग का जो दक्षिण का भाग था, ये गोंडवाना लैंड था। इसमें दक्षिण अमेरिका, अफ्रीका, मेडागास्कर, अरब प्रायद्वीप, भारतीय प्रायद्वीप ये सभी शामिल थे। अगला प्रश्न है, कोकोस प्लेट किन के मध्य पाई जाती है, आपको बताना है। ऑप्शन है मध्य अमेरिका और प्रशांत प्लेट, दक्षिणी अमेरिका और प्रशांत प्लेट, लाल सागर और फारस की खाड़ी, एशियाई प्लेट और प्रशांत प्लेट या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो याद रखिएगा कोकोस प्लेट मध्य अमेरिका और प्रशांत प्लेट के मध्य पाई जाती है। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है।
अगला प्रश्न है, पृथ्वी पर मूलतः एक ही विशाल भूखंड था जिसे क्या कहते हैं? तो सही उत्तर पेंजिया। याद रखिएगा, कार्बोनिफेरस युग में समस्त स्थल भाग एक स्थल भाग के रूप में था, इसे इस स्थल पिंड को पेंजिया कहा जाता है। और जिस महासागर में जो जिस एकाकी महासागर में ये विस्तृत स्थल भूखंड तैरता था उसको पैंथालसा कहा गया। अगला प्रश्न है, पृथ्वी पर जीवन के प्रादुर्भाव का प्रथम जीवाश्मी साक्ष्य कितने वर्ष पूर्व का है? ऑप्शन है दशमलव तीन मिलियन वर्ष पूर्व, तीन मिलियन वर्ष पूर्व, पाँच मिलियन वर्ष पूर्व या दस मिलियन वर्ष पूर्व। तो सही उत्तर है साढ़े तीन बिलियन वर्ष पूर्व। तो यहाँ पर कोई भी उत्तर आपका सही नहीं है, इस प्रश्न का उत्तर स्टार हो जाएगा। आप जान लीजिए, पृथ्वी पर जीवन के प्रादुर्भाव के प्रथम जीवाश्मी साक्ष्य आर्कियन ईयान के प्रारंभिक काल लगभग तीन दशमलव पाँच बिलियन वर्ष पूर्व के हैं, जो कि अति सूक्ष्म जीवाणुओं के जीवाश्म या बैक्टीरिया माइक्रोफॉसिल्स हैं। तो इस इन विकल्पों में मिलियन का प्रयोग है, सभी उत्तर गलत हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस घटना या किन घटनाओं ने जीवों के विकास को प्रभावित किया होगा? ऑप्शन है महाद्वीपीय विस्थापन और हिमानी चक्र। तो सही उत्तर ये दोनों ही जो हैं जीवों के विकास में प्रभावी कारक रहे हैं। ऑप्शन सी आपका सही उत्तर हो जाएगा, एक और दो दोनों। दोस्तों, डॉक्टर सविंद्र सिंह द्वारा लिखित पुस्तक भौतिक भूगोल के स्वरूप के अनुसार महाद्वीपीय विस्थापन और हिमानी चक्र दोनों ही घटनाओं ने जीवों के विकास को प्रभावित किया था। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है कि वलन क्रिया किसका परिणाम है, आपको बताना है। तो सही उत्तर है वलन क्रिया पर्वत निर्माणकारी बल का परिणाम है। पृथ्वी के अंतर्जात बलों के अंतर्गत पर्वत निर्माणकारी बल जैसे क्षैतिज संचलन भी आते हैं। इसके तहत दो प्रकार के बल कार्य करते हैं, संपीड़न बल और तनाव बल। संपीड़न बल से चट्टानों की परतें मुड़ जाती हैं, ऊपर उठे हुए भाग को अपनति और धसे हुए भाग को अभिनति कहते हैं। इसी मोड़ को वलन कहते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित पर विचार कीजिए। देखिए यहाँ पर छह घटनाएँ दी गई हैं। देखिए, विद्युत चुंबकीय विकिरण, भूतापीय ऊर्जा, गुरुत्वीय बल, प्लेट संचलन, पृथ्वी का घूर्णन और पृथ्वी का परिक्रमण। तो इसमें से आपसे पूछा गया है कि कौन से पृथ्वी के पृष्ठ पर गतिक परिवर्तन लाने के लिए जिम्मेदार हैं। तो ये सभी छः, एक दो तीन चार पाँच छः, ये सभी छह घटनाएँ या छह कारक पृथ्वी के पृष्ठ पर गतिक परिवर्तन लाने के लिए जिम्मेदार हैं। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों आप जान लीजिए, पृथ्वी के पृष्ठ पर गतिक परिवर्तन में अंतर्जात बलों की भूमिका होती है। सामान्य रूप में अंतर्जात बलों की उत्पत्ति के संभावित कारणों में पृथ्वी के आंतरिक भाग में तापीय विषमता, शैलों का संकुचन और विस्तार होना है। साथ ही विद्युत चुंबकीय विकिरण, गुरुत्वीय बल की भी प्रमुख भूमिका होती है। भूतापीय ऊर्जा, पृथ्वी का घूर्णन और परिक्रमण भी पृथ्वी के पृष्ठ पर गतिक परिवर्तन लाने के लिए जिम्मेदार है।
अगला प्रश्न है, सही काल में व्यवस्थित करिए। चार घटनाएं हैं, पटपरा जमाव, खेतौनी जमाव, बाघोर जमाव और सिहावल जमाव। तो इसमें आपसे पूछा गया है कि इसका सही कालक्रम क्या हो जाएगा। तो सही उत्तर है सबसे पहले सिहावल जमाव निम्न पुरापाषाण काल का, पटपरा जमाव मध्य पुरापाषाण काल का, बाघोर जमाव उच्च पुरापाषाण काल और खेतौनी जमाव नव पाषाण काल का। तो ऑप्शन बी आपका सही उत्तर हो जाएगा, चार एक तीन दो। तो यहाँ पर आप देख लीजिए जमाव और कालक्रम में सिंहावल जमाव निम्न पुरापाषाण काल से संबंधित है, पटपरा जमाव मध्य पुरापाषाण काल, बाघोर जमाव उच्च पुरापाषाण काल और खेतौनी जमाव नव पाषाण काल और लघु पाषाण काल से संबंधित है। अगला प्रश्न है, निम्न घटनाओं पर विचार कीजिए। देखिए यहाँ पर कुछ घटनाएं हैं, पहला सरीसृप, पहला कीट, कवच वाले जीव और पहला स्तनधारी। इन घटनाओं को पृथ्वी पर उनके उत्पन्न होने के कालक्रम के रूप में व्यवस्थित कीजिए। तो सबसे पहले जो है दोस्तों आप देख लीजिए कवच वाले जीव उत्पन्न हुए, तो कवच वाले जीव में सबसे पहले तीन हो जाएगा। उसके बाद कीट उत्पन्न हुए इंसेक्ट्स, तो दो हो जाएगा। फिर उसके बाद सरीसृप का विकास हुआ, एक हो जाएगा, और तब सबसे लास्ट में स्तनधारी, तीन दो एक चार, ऑप्शन सी आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है दोस्तों, राजस्थान मरुस्थल अथवा थार मरुस्थल किसका विस्तार है, आपको बताना है। प्लियोसीन, पैलियोसीन, प्लिस्टोसीन और अभिनव जमाव या फिर ओलिगोसीन का। तो सही उत्तर है प्लिस्टोसीन और अभिनव जमाव। दोस्तों राजस्थान मरुस्थल अथवा थार मरुस्थल प्लिस्टोसीन और अभिनव जमाव का विस्तार है। पुरातत्व विभाग के अनुसार थार मरुस्थल का निर्माण सत्तर हजार वर्ष पहले प्रारंभ हुआ था, जबकि एनसीईआरटी के अनुसार प्लिस्टोसीन युग 20 लाख वर्ष पूर्व से लेकर दस हजार वर्ष पूर्व तक रहा। इस तरह थार मरुस्थल के निर्माण और विस्तार का समय प्लिस्टोसीन युग के अंतर्गत आता है। अगला प्रश्न है, संयुक्त राज्य अमेरिका का रस्ट बाउल किस प्रदेश से संबंधित है, आपको बताना है। तो सही उत्तर इनमें से कोई नहीं या एक से अधिक। तो रस्ट बाउल के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। आप जान लीजिए कि रस्ट बाउल जो क्षेत्र है, ये रस्ट बेल्ट एक भौगोलिक क्षेत्र है जो पहले एक विनिर्माण या औद्योगिक हब था, लेकिन अब गिरावट के चरण में है क्योंकि विनिर्माण केंद्र कई देशों में स्थानांतरित हुए हैं। ग्रेट लेक क्षेत्र और पिट्सबर्ग, तो यहाँ पर आप अगर जो देखें तो ग्रेट लेक क्षेत्र और पिट्सबर्ग क्षेत्र जो है ये रस्ट बाउल के अंतर्गत संबंधित हैं। तो ये महत्वपूर्ण प्रश्न जो हो जाएगा, इनमें से एक से अधिक सही उत्तर हो जाएगा।
अब इसके बाद आइए चट्टानें यानी रॉक्स या जिसको हम शैल कहते हैं उससे संबंधित प्रश्नों को देख लें। देखिए दोस्तों, पृथ्वी की परपटी या क्रस्ट शैलों या चट्टानों से बनी है। शैल का निर्माण एक या एक से अधिक खनिजों से होता है और शैल कठोर या नरम तथा विभिन्न रंगों की होती हैं और शैलों का अध्ययन या विज्ञान पेट्रोलॉजी शाखा के अंतर्गत किया जाता है। दोस्तों, निर्माण की प्रक्रिया के आधार पर चट्टानों को तीन समूहों में मोटे तौर पर बांटा गया है, आग्नेय चट्टान, अवसादी चट्टान और रूपांतरित चट्टान। प्रश्नों पर आते हैं दोस्तों। पहला प्रश्न है कि परतदार चट्टानों के विषय में दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। तो यहाँ पर चार कथन परतदार चट्टानों के बारे में कहे गए हैं। देखिए, पहला कथन है कि परतदार चट्टानें जो होती हैं वो पृथ्वी की सतह पर जलीय तंत्र द्वारा निर्मित होती हैं, बिल्कुल सही। परतदार चट्टानों के निर्माण में पूर्व विद्यमान चट्टानों का क्षरण शामिल है, सही है। परतदार चट्टानों में जीवाश्म होते हैं, बिल्कुल सही है। और परतदार चट्टानें विशिष्ट रूप से परतों में पाई जाती हैं अपने नाम के अनुरूप। तो ये चारों ही कथन आपके सही हैं परतदार चट्टानों के बारे में। ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों, परतदार चट्टान को अवसादी चट्टान या सेडिमेंट्री रॉक्स कहा जाता है। इनका निर्माण चट्टानों की टूट फूट से प्राप्त मलबे के जल में जमा होते रहने से होता है। अवसादी चट्टानें जल के साथ अपरदन के अन्य कारकों जैसे वायु, हिमानी आदि के द्वारा भी होता है। इनमें जीवों के अवशेष और वनस्पतियों के अंश पर्याप्त मात्रा में पाए जाते हैं। भूपृष्ठ पर फैली अवसादी शैलों में परतें तो पाई जाती हैं, ये स्तरों में निक्षेपित होती हैं, परंतु ये शैलें रवेदार नहीं होती हैं। चारों ही कथन आपके सही हैं। अगला प्रश्न है, अवसादी शैलों के लिए कौन सा सही है? तो सही उत्तर है ये शैलें स्तरों में निक्षेपित होती हैं। तो परतदार या अवसादी चट्टानें जो होती हैं ये स्तरों में निक्षेपित होती हैं। अगला प्रश्न है, बलुआ पत्थर एक परतदार चट्टान है क्योंकि वह होती है कैसी? तो सही उत्तर है बलुआ पत्थर एक परतदार चट्टान है क्योंकि इसका निर्माण पानी के नीचे होता है। बलुआ पत्थर एक परतदार चट्टान है, इसका जो निर्माण है ये जल में निर्मित होती है। बलुआ पत्थर या सैंड स्टोन यांत्रिक क्रियाओं द्वारा निर्मित होने वाली अवसादी या परतदार शैल है। बलुआ पत्थर का निर्माण मुख्य रूप से बालू के कणों से होता है और बलुआ पत्थर भेद्य और प्रवेश्य होती है, जिससे होकर पानी आसानी से प्रवेश कर जाता है। अगला प्रश्न है, आग्नेय चट्टानों के लिए कौन सा कथन सत्य है? तो सही उत्तर है आग्नेय चट्टानें क्रिस्टली और अक्रिस्टली दोनों होती हैं। दोस्तों, आग्नेय चट्टानें पृथ्वी के आंतरिक भाग में पिघले मैग्मा और बाह्य भाग में लावा के ठंडा और ठोस होने से बनता है। ये रवेदार होती हैं, इनमें परतें नहीं पाई जाती और पूरा जीवाश्म भी नहीं पाए जाते। ये क्रिस्टली और अक्रिस्टली दोनों होते हैं।
अगला प्रश्न है, नीचे लिखी कौन सी चट्टान में जीवाश्म नहीं पाए जाते? तो सही उत्तर है आ, ग्रेनाइट में। दोस्तों ग्रेनाइट में जीवाश्म नहीं पाए जाते क्योंकि ग्रेनाइट एक आग्नेय शैल है और काग्लोमरेट शेल और बलुआ पत्थर अवसादी चट्टानें हैं, इसमें जीवाश्म पाए जाते हैं। अगला प्रश्न है, रूपांतरित चट्टानों की उत्पत्ति किन चट्टानों से होती है? ऑप्शन है आग्नेय, तलछटी, आग्नेय और तलछटी दोनों या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो रूपांतरित चट्टानों की उत्पत्ति आग्नेय और तलछटी दोनों चट्टानों से होती है। दोस्तों आप जान लीजिए, रूपांतरित चट्टानें अन्य चट्टानों के रूप में परिवर्तन के फलस्वरूप निर्मित होती हैं। मूल रूप में रूपांतरण शब्द या मेटामॉर्फस शब्द से लिया गया है, इसका तात्पर्य होता है रूप परिवर्तन। और परतदार अथवा तलछटी तथा आग्नेय शैल में रूप परिवर्तन के फलस्वरूप रूपांतरित शैल का निर्माण होता है। अगला प्रश्न है, कौन सा रूपांतरित चट्टानों का उदाहरण नहीं है? संगमरमर, क्वार्ट्जाइट, स्लेट या ग्रेनाइट? तो सही उत्तर ग्रेनाइट। दोस्तों ग्रेनाइट रूपांतरित चट्टान का उदाहरण नहीं है, ये आग्नेय चट्टानों की श्रेणी में आता है। संगमरमर, स्लेट और क्वार्ट्जाइट ये रूपांतरित चट्टानें हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन कायांतरित चट्टान का उदाहरण नहीं है? आपको बताना है। क्वार्ट्जाइट, मार्बल, नाइस या डोलोमाइट? तो सही उत्तर है डोलोमाइट। डोलोमाइट अवसादी चट्टान है, जबकि क्वार्ट्जाइट, मार्बल और नीस ये कायांतरित चट्टान के उदाहरण हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा जो है समूह कौन से समूह से संबंधित नहीं है? नीस, बालू का पत्थर, चूना पत्थर और शेल। तो सही उत्तर नीस। दोस्तों बालू का पत्थर, चूना पत्थर और शेल ये अवसादी चट्टानें हैं। नीस कायांतरित चट्टान है और सामान्यतः नीस का निर्माण ग्रेनाइट या डायोराइट के रूपांतरण से होता है। इसके अलावा ग्रैबो अथवा सेल से भी इसका निर्माण किया जा सकता है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो विश्व के भूगोल के अंतर्गत पृथ्वी की उत्पत्ति, भूगर्भिक इतिहास और चट्टानों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का रिवीजन, जो आपके आगामी विभिन्न परीक्षाओं के सामान्य ज्ञान और सामान्य अध्ययन के world geography यानी विश्व के भूगोल खंड के लिए बहुत ही उपयोगी है। आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिए। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for civil services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।